चलें जी, सहरी का टाइम हो चुका है और सबसे पहले किचन नीट करते हैं। लेकिन सिस्टर तो मुझसे पहले यहाँ किचन में मौजूद थी और सारे बर्तन वगैरह सब उठा रही थी, क्योंकि अफ्तारी के बाद हम सब में से किसी की हिम्मत नहीं होती कि हम आ, मतलब कुछ नीट करें तो लेकिन जो मेड वगैरह सब करके चली जाती हैं नीट वो हो जाता है। लेकिन रात सोने से पहले हम लोग एक तो शिफ्ट और लगाते हैं खाने की, तो क्योंकि सबको भूख लग जाती है। अफ्तारी में तो खाना वगैरह ज़्यादा नहीं खाया जाता, क्योंकि ज़्यादातर फ्राइड चीज़ें और फ्रूट्स ये वो सब जो होता है हम वही खा के पेट भर लेते हैं, तो इसलिए रात में खाने की एक शिफ्ट मस्ट होती है। तो जिसके लिए बर्तनों का रश जो होता है ना वो सहरी में ही क्लीन होता है, उससे पहले नहीं होता। तो यहाँ हम ये डिस्कस कर रहे थे कि ये उठा लें वो उठा लें और ये बनाना है, तो इतने में टाइम तकरीबन साढ़े तीन हो चुके थे और हम मोस्टली काम इसी टाइम स्टार्ट करते हैं सहरी में। हाँ, तो चलें जी, टाइम हो चुका है तो किचन में चलते हैं और जल्दी से सहरी बनाना स्टार्ट करते हैं। तो सबसे पहले तो हम बनाएंगे जी लस्सी, जो कि हमारे घर में हैंड बीटर से ही बनाई जाती है। हम लोग मशीन में नहीं बनाते क्योंकि हमें पसंद नहीं है मशीन की लस्सी, तो इसलिए जल्दी से लस्सी बनाएंगे। लस्सी की भी दो पोर्शंस में बनाई जाती है, एक घर में कुछ बच्चे रहते हैं उनके लिए, उनकी इफ्तारी इफ्तारी और सहरी दोनों ही तैयार होती हैं, लेकिन वो हम लोग अलग से तैयार करते हैं उनके लिए। और आज क्योंकि सालन बनेंगे आलू अंडे, तो आलू अंडों का सामान तैयार हो रहा है और मैं अभी तक कुछ बनाना स्टार्ट नहीं किया, मैं सिर्फ वीडियो ही बना रही हूँ कि क्योंकि आज मैं व्लॉग शूट कर रही हूँ तो मैं सबकी थोड़ी थोड़ी हेल्प कर रही हूँ, क्योंकि मुझे मेनली पराठे ही बनाने होते हैं, तो मैं इसलिए अभी तक पराठे स्टार्ट नहीं किए, क्योंकि पराठे मैं चार बजे ही स्टार्ट करती हूँ, ताकि जब जब जैसे जैसे सब बैठते जाते हैं मैं उनको गर्म गर्म पराठा सर्व करती जा रही होती हूँ। तो लस्सी बन चुकी है और वहाँ पे आलू अंडे भी बन रहे हैं। तो अब हम जल्दी से आटा वगैरह निकालेंगे, और क्योंकि चार बजने वाले हैं और मैंने पराठे बनाने हैं तो पराठे बना के रखते हैं, क्योंकि लेयर वाले पराठे बनाने में थोड़ा सा टाइम लगता है। मैं जल्दी से पराठों के लिए सामान वगैरह रेडी कर लूँ, क्योंकि चार बजे पराठा पहला रेडी होना चाहिए हमारे घर में, <laughs> क्योंकि पापा आके बैठ जाते हैं और उनको फ़ौरन से पराठा सर्व करना होता है। यहाँ पे आलू अंडे भी तकरीबन बनने ही वाले हैं, तो चलिए जी आटा निकालते हैं और जल्दी से पेड़े वगैरह बनाते हैं। आपको लेयर वाले पराठे बनाना तो I think मैंने लास्ट वीडियो में, बल्कि लेयर वाले नहीं, दो तरह से पराठे बनाना मैंने सिखाए थे, लेकिन हमारे घर में डेली एक तरह से पराठा बनता है और मैं कुछ नया ट्राई नहीं करती, एक ही पराठा बनाती हूँ एक ही स्टाइल का, नहीं तो सब लोग कुछ लोग बीच में रोटी खाते हैं और कुछ पराठे खाते हैं, तो मैं सेम एज it is बनाती हूँ जैसे डेली बन रही होती है, मैं उसमें कुछ चेंज नहीं करती। तो लेकिन I think so change जो है वो ट्राई करना चाहिए ताकि सबको भी अच्छा लगे, क्योंकि रमज़ान में एक ही रूटीन से सब थक जाते हैं। लेकिन ये है कि हम लोग भी जो बनाने वाले होते हैं ना, वो भी <laughs> थक चुके होते हैं डेली एक ही रूटीन में बना बना के, बना बना के चीज़ें। तो बीच में कभी मूड चेंज हो तो मैं बना भी लेती हूँ। तो यहाँ पे जी फ्रूट वगैरह कटना स्टार्ट हो गया था, क्योंकि फ्रूट्स जो होते हैं वो ज़रूर लेने चाहिए सहरी अफ्तारी में, क्योंकि हम सारा दिन कुछ नहीं खा रहे होते। तो अच्छी चीज़ें जो होती हैं वो थोड़ी सी ऐड कर लेनी चाहिए, हमारे लिए नुकसानदेह नहीं है। तो जी पेड़े मैंने बना लिए हैं और अंडे भी फ्राई होना स्टार्ट हो गए हैं, क्योंकि फ्राइड अंडे भी यूज़ होते हैं। और ये देखिए जी मैंने पराठा बनाना स्टार्ट किया है और मैं डेली पराठा इस स्टाइल में बनाती हूँ कि जी पेड़े को बेला और उसमें घी लगाया और कट किया और ये बहुत अच्छा पराठा बनता है। इसकी लेयर जो होती हैं वो आ, मतलब जैसे मार्केट के पराठों में बिल्कुल लेयर जैसे खुल रही होती हैं तो ये खाते हुए ऐसा ही फील होता है। तो ट्राई करें इसे भी, बहुत अच्छा बनेगा। रोल करते हुए मैंने नहीं दिखाया। तो जी चाय रख लेते हैं और जो इलायची की खुशबू है उसकी तो बात ही अपनी है। तो <laughs> आज क्योंकि डेली व्लॉग है जो फुल डे में क्या होना है क्या तो हर चीज़ जो जो माइंड में रहेगी वो बताऊंगी भी और शूट भी करूँगी। तो अब जी मैंने जल्दी जल्दी सारे सारे पराठे बनाना स्टार्ट कर दिए थे जल्दी जल्दी, ताकि काम ख़त्म हो, क्योंकि खाने वाले भी बैठे हुए थे और पराठे भी बनना स्टार्ट हो गए थे। तो इसलिए मैंने ज़रा स्पीड तेज़ कर ली अपनी। और जी यहाँ अब मैं अपनी सहरी कर रही हूँ, जिसमें ये वही ड्रिंक है जो मैंने आज सबको बताई है कि कैसे बनानी है, जिसकी रेसिपी मैंने अपलोड की है एनर्जी ड्रिंक, तो साबूदाना एनर्जी ड्रिंक, ये वही मैं ट्राई कर रही हूँ। तो ऐसे करके सहरी का टाइम तो ख़त्म हो चुका था और मैं सो गई नमाज़ वगैरह पढ़ के सब। और ये अब तकरीबन दिन के तीन बज रहे थे या ज़ोहर का टाइम था उठ के नमाज़ वगैरह पढ़ने के लिए। तो जी उठी हूँ तो पता चला कि गेस्ट वगैरह आ रहे हैं, आज अफ्तारी है, तो जो कि हमें अभी पता चला। तो मैं जल्दी से देखा कि बाहर कुछ जो चीज़ें हैं वो समेट लूँ, क्योंकि बाहर तो काम सब चल रहा था। तो अब्दुल अहद को उसकी नानों ने नहला के और चेंज वगैरह करा के सुलाया हुआ था, जिसकी मुझे बिल्कुल ख़बर नहीं थी आज। तो वो जनाब यहाँ सो रहे हैं माशाल्लाह से। मेरा बेटा बिल्कुल अब तंग नहीं करता, क्योंकि सबके पास एडजस्ट हो जाता है, किसी के पास भी। तो जल्दी जल्दी से अपने लिए कपड़े प्रेस करते हैं, फ्रेश होते हैं और नमाज़ पढ़ते हैं। पढ़ने के बाद क्योंकि किचन में भी जाना था मैंने, और आज अफ्तारी में ज़ाहिर है ज़्यादा चीज़ें बनेंगी तो उसमें टाइम भी लगेगा। तो इस तरह मैंने जल्दी से अपना काम वगैरह ख़त्म किया, नमाज़ वगैरह फ़्रेश होके, और फिर मैं किचन में पहुंची हूँ जी। तो वहाँ मम्मा ऑलरेडी मटन को चढ़ाया हुआ था उन्होंने। तो मटन की रेसिपी मैंने अभी सिर्फ कीमा रेसिपी आपको बताई है I think so. तो जल्द ही एक दो दिन में ही मैं ईद से पहले पहले कीमा डिश भी कोई ना कोई अपलोड सॉरी मटन की कोई ना कोई डिश भी अपलोड करूँगी। तो यहाँ मम्मा मुझे ये बता रही थी कि मटन का सालन कैसे बनाते हैं, मैं ऐसे बनाती हूँ तुम ऐसे बनाती हो, ऐसे नहीं बनाया करो, ऐसे बनाया करो। <laughs> तो माएँ जो होती हैं वो अपने आइडियाज़ ज़रूर देती हैं हर ज़िंदगी के हर मामले में, और चाहे हम मांगें चाहे हम ना मांगें, और जहाँ हमें ज़रूरत हो वहाँ भी, जहाँ हमें ना हो वहाँ भी, तो उनके आइडियाज़ तो हर जगह ही काम आ जाते हैं, तो सुन लेने चाहिए जो कि हम नहीं सुनते। तो मैं अलबत्ता उन्हें आगे से ये बताना शुरू कर देती हूँ, नहीं ऐसे नहीं ऐसे बनाना है, ऐसे नहीं ऐसे बनाना है, ऐसे बनाते हैं। तो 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 मैं चलती रहती है हमारे घर में, लेकिन अच्छी बात है, चलनी चाहिए, ऐसी चीज़ें भी होनी चाहिए घर में। और ये जनाब यहाँ बैठे हुए हैं जो सारा दिन हमें तंग करते हैं अपने शोर से। जी आलू वगैरह कट चुके हैं फ्राइज़ के लिए, पकौड़ों के लिए, सब चीज़ों के लिए। और मैंने सोचा क्योंकि आज मैंने बनाना था पुलाव और मम्मा ने सालन रखा हुआ था, और फिर इसलिए मैंने ज़रा अब अपनी स्पीड तेज़ कर ली कि मैं जल्दी से अब पुलाव बना लूँ, क्योंकि अब लिटरली टाइम पाँच बज चुके थे और सब चीज़ें अब बनना स्टार्ट हुई थी। तो क्योंकि हमें इफ्तारी का पता भी लेट ही चला था, तो मैं सिंपल पुलाव बना रही थी आज, और <laughs> जिसका मैंने नेम आप लोगों ने ऊपर लोग पढ़ ही लिया होगा कि मलका बिरयानी बना रही हूँ आज मैं। हालांकि मैं पुलाव बना रही थी तो, लेकिन मैंने आज ऐसे सोचा, वैसे तो पुलाव में बिरयानी मसाला यूज़ नहीं होता, लेकिन मैंने ऐसे ही टेस्ट के लिए कोई बिरयानी मसाला ढूंढा घर में क्या पड़ा है, तो वो मुझे जो मिला है वो था मलका बिरयानी मसाला, जो मैं अभी आपको दिखाऊंगी। तो जल्दी से मसाला वगैरह भूना और ये चिकन वगैरह डाल दिया। और तब मुझे आहत की ज़रा आवाज़ आई तो मैंने बाहर के निकल के देखा तो जनाब जो हैं वो अपने स्ट्रॉलर में बैठे हुए हैं और घूम रहे हैं और मुझे हंस हंस के दिखा रहे हैं, क्योंकि ये जनाब आजकल सिर्फ एक ही काम है कि मैं घूमता रहूँ घूमता रहूँ बस। तो वापस किचन में आ गई हूँ, यहाँ पे पकौड़ों का सामान तैयार है और जल्दी से पुलाव की स्पीड तेज़ करते हैं। और ये जी है हमारी मलका बिरयानी जो मैंने आज बनानी है, तो मलका जैसी ही बनी थी तकरीबन। तो पकौड़ा का मसाला बिल्कुल तैयार हो चुका है ऑलमोस्ट, हल्का सा एक आध स्पून में इसमें यूज़ करेंगे हम लोग दही का। और ये मुझसे मिलने पहुंच गए हैं। और ये देखें जी, इनकी आजकल यही रूटीन है कि ये सेठ साहब ऐसे ही बैठे होते हैं और घर में घूम रहे होते हैं। हालांकि ये ये स्ट्रॉलर जो इनका, ये कहीं बाहर वगैरह ले जाने के लिए हमने मंगवाया था, जहां हम ज़्यादा अभी लेकिन जाते इसे, लेकिन इसकी रूटीन बन गई, इसने सोना इसी में ही है, ये बाहर नहीं सो रहा, इसी में लेट के सोएगा, फिर उठा लेंगे निकाल के बिस्तर पे सुला देंगे, रोएगा तो इसमें डाल देंगे। तो बच्चों की रूटीन भी बस जैसे सेट कर दो वैसे ही हो जाती है, और ये भी हमने की है। तो ऑलमोस्ट डाइन में भी चीज़ें लगना स्टार्ट हो गई हैं। मेरे पुलाव में चिकन तकरीबन गल चुका था, तो मैंने पानी वगैरह रेडी किया, उसमें डाला है। और अब तकरीबन I think so छः बजने वाले थे, पाँच सात मिनट रह गए थे। और हमारे गार्डन में जी यहाँ पे पुदीना लगा हुआ है, मेरी माँ का फेवरेट, जो यहाँ पर उन्होंने बहुत कुछ छोटी छोटी चीज़ें लगाई हुई हैं। तो हमें एमरजेंसी में जब ज़रूरत पड़ती है ना, तब हमें उनकी कदर महसूस होती है <laughs> कि उन्होंने जो भी लगाया है वो अच्छा ही किया है, क्योंकि अगर ना हो तो हमें एमरजेंसी में मार्केट से लाना पड़ेगा अगर घर में अवेलेबल ना हो तो। लेकिन अब हमें हर टाइम अवेलेबल होता है। तो उनकी ऐसी यहाँ पे बहुत सारी छोटी छोटी चीज़ें लगी हैं जो उन्होंने नीचे लगाई हुई हैं। और ये देखें जी, ये हमारे साथ साथ घूम रहे हैं अपने ही स्टाइल में। तो इनको अभी फ़िलहाल छोड़ते हैं और अपना काम ख़त्म करते हैं, क्योंकि सिर्फ पंद्रह मिनट रह गए थे और मैं पंद्रह मिनट पहले ही दम पे चावल लगाए थे। और आज मैं इंशाल्लाह कोशिश तो है, बाकी देखें बिरयानी की रेसिपी बनाने वाली हूँ और वो अपलोड करूँगी। बहुत अच्छी बिरयानी और बहुत मज़े की बिरयानी जो कि कुछ लोगों को बहुत पसंद आती है, तो सबको आएगी पसंद, हमारे घर में बहुत सारे लोगों को पसंद है। तो आज बनाऊंगी। और यहाँ पे जी मटन चेक कर लेते हैं, मटन कहाँ तक बना है। ये देखिए जी, मम्मा जी ने बना के लगा के कुकर में ख़ुद फ्रेश होने गई हुई हैं। तो यहाँ हमारी मासी का आज रोज़ा नहीं था, बेचारी बहुत बीमार हुई पड़ी हैं, उनको बुखार है, फिर भी आई हुई हैं। तो उनको मैं नमक टेस्ट करवा रही थी और मसाला वगैरह। तो वरना आप रोज़ों से पहले एक बार मेज़र करके एक चीज़ उतनी उतनी बना के चेक कर लिया करें कि इसमें इतनी चीज़ ही डालनी है, क्योंकि रोज़ों में फिर टेंशन होती है कि नमक ज़्यादा है कम है, अगर सबका रोज़ा हो फिर तो बहुत प्रॉब्लम हो जाती है। तो हमने भी अपनी स्पीड तेज़ कर दी थी और ऐसे जी अफ्तारी हो गई और सब खाना खा रहे थे, जो कि हमें टाइम नहीं मिला क्योंकि हमने बस खड़े खड़े ही रोज़ा हल्का सा खोला है। और उसके बाद आहद क्योंकि बहुत रो रहा था, तो मैं जस्ट पकौड़े खाए हैं यहाँ बैठ के थोड़े से और आहद को फीडर दिया है। और अब मुझे खाना खाने का टाइम मिला था, तो जैसे ही मैंने खाना वगैरह खाया है तो आहद को कुछ देर के लिए छोड़ा है गेस्ट के पास, जो कि अपने ही मस्तियों में उनके साथ लगा हुआ था। तो खाना ख़त्म किया है जल्दी से। इसके अलावा इस टाइम बहुत सारे और काम होते हैं, दूध गर्म करना, दही बनाना, आपको पता है रूटीन का। तो मैं अभी जस्ट दूध ही डाला था क्योंकि गेस्ट को चाय सर्व करनी थी, तो जनाब आहद ने तंग करना शुरू कर दिया, तो मैं उसके पास पहुंच गई।
अच्छा जी, अफ्तारी ऑलमोस्ट डन थी, खाना भी खा लिया। और ये देखें जी, अब्दुल अहद को फ्राइज़ बेचारे को नहीं मिले आज। मैंने गेस्ट के चक्कर में आहद को भी अफ्तारी में बीच में नहीं बिठाया क्योंकि मैं ख़ुद भी नहीं थी और आहद के लिए फ़्राइज़ नहीं बचे। तो बस मैंने आहद के लिए थोड़े से आलू अलग से लिए और उनकी जल्दी से फ़्राइज़ बनवा दिए। फ़्राइज़ तो नहीं बने वैसे, मोटे मोटे से आलू बस ऐसे ही बना दिए, क्योंकि इसने खाना कम होता है और उसको पकड़ के मैश खुद हाथों से ज़्यादा करना होता है। और अभी मैं बहुत थक गई थी, हालांकि मैं चाय बनाने लगी थी, लेकिन आहद इतना रो रहा था कि मुझे सब छोड़ के आना पड़ा।
तो ये देखें जी, सत्यानाश कर दिया। हालांकि मैं इसको रूम में बिठा के बिल्कुल भी खाना नहीं खिलाती क्योंकि ये बहुत ख़राब करता है, लेकिन बाहर गेस्ट बैठे हुए थे हर तरफ ऐसी, तो मैंने सोचा इसको यहाँ लेके बैठ जाती हूँ। बट ये ये बच्चा जो है ना, अब इसकी आनी आएगी तो इसको बहुत मार पड़ेगी, बहुत मार पड़ेगी आपको, बहुत मार।
तो जी यहाँ मैंने आहद को उसके नानों के पास छोड़ा, ख़ुद अपने लिए मैं चाय बनाने के लिए किचन में आई तो यहाँ जी मुझे एक मज़े की कुल्फ़ी मिल गई जिसको मैंने खा लिया फिर बस, क्योंकि इस टाइम कुछ ठंडा और मीठा खाने को ही दिल कर रहा होता है। दोनों मेरे साथ ही ऐसा है, जहाँ सबके साथ ऐसा होता है कि अफ्तारी के बाद कुछ ठंडा और मीठा होना चाहिए। बस जी यहाँ मैंने जल्दी से अपनी चाय बनाई और कप लिया और रूम में वापस पहुँच गई।
चलें जी, अफ्तारी ख़त्म हो गई है, गेस्ट भी चले गए हैं और सब काम भी ख़त्म हो गया है। आहद की भी खाना शाना, उसकी सारी जो भी प्रॉब्लम्स होती हैं इस टाइम की कि वो रो रहा है, उसे कभी कुछ चाहिए तो कभी कुछ, वो सारा हल हो गया है। और अब सिर्फ काम अगर है कोई तो रेस्ट करना है। वैसे तो इस टाइम मैं अफ्तारी वगैरह सब कुछ करके तो सोच रही होती हूँ कि अब आहद को कैसे सुलाऊँ दस बजे तक, ग्यारह बजे तक, किस तरह, क्योंकि मैंने वीडियो इस टाइम शूट करनी होती है जो भी मैं डेली अपलोड कर रही होती हूँ, क्योंकि वीडियो बनाने में, अपलोड करने में तीन से चार घंटे नॉर्मल ही लगते हैं। और फिर मैं ग्यारह बजे भी अगर काम स्टार्ट करूँ तो मुझे नॉर्मली तीन बज जाते हैं बैठते बैठते, और फिर उसके बाद सहरी का टाइम स्टार्ट हो जाता है। तो दिन में मैं बिल्कुल भी कोई काम नहीं कर सकती, फिर मुझे बहुत नींद आ रही होती है, रात मैंने जागी होती है पूरी। और उसके अलावा दिन में शोर होता है घर में थोड़ा सा, ज़ाहिर है हमारे घर में एक्चुअली दिन में कुछ ना कुछ चल ही रहा होता है काम, तो किचन भी बिज़ी होता है सब, तो इसलिए मैं वीडियो दिन में नहीं बना सकती, तो रात में वीडियो शूट करनी होती है। आज तो फिर भी मैंने ये अफ्तारी का व्लॉग बना दिया है, sehritoiftarroutine व्लॉग, जिसके लिए मुझे मेहनत तो सारा दिन लगी है, मोबाइल को पकड़ के चीज़ें बनानी पड़ी हैं साथ साथ, लेकिन बात यह कि अब मुझे रात को मेहनत नहीं करनी पड़ेगी, आज मैं फ्री हूँ, तो आज मेरा और आहद का ही टाइम है सारा। तो अब बस मैं ये अपनी चाय ख़त्म करूँगी और थोड़ी देर रेस्ट करूँगी और फिर आहद के साथ टाइम गुजारूँगी इंशाल्लाह, क्योंकि मेरा बेटा आज मिस कर रहा है, सुबह से गेस्ट ने आना था तो इसलिए मैं किचन में ज़्यादा बिज़ी रही हूँ, उसे बिल्कुल भी नहीं उठाया। और बाकी अब बताइएगा आपको व्लॉग कैसा लगा, और इंशाल्लाह I will try my best कि मैं रमज़ान एंड होने तक फिर एक से दो व्लॉग और शूट करूँ sehritoiftar के। और बाकी तो चल ही रहा होता है सब कुछ साथ साथ, लेकिन दुआएं बहुत मस्त हैं, तो I need it a lot, so please दुआ कीजिएगा मेरे लिए, आहद के लिए बहुत ज़्यादा, और दुआ में याद रखिएगा हमें हर नमाज में। और बताइएगा आपको वीडियो कैसी लगी, ताकि मैं नेक्स्ट व्लॉग बनाने का सोचूं कि करना भी है ऐसा sehritoiftar व्लॉग शूट या नहीं करना।
और ये कि लाइक करना, सब्सक्राइब करना, बेल आइकन को दबाना हरगिज़ नहीं भूलिएगा और दुआओं में याद रखिएगा, बस यही रिक्वेस्ट है। और थैंक यू सो मच अब तक जितने भी लाइक्स और व्यूज़ हैं उन सबको, और जो भी व्यूअर्स हैं, वीडियोस देखने वाले हैं, शेयर करने वाले हैं, उनका बहुत बहुत शुक्रिया। मिलते हैं नेक्स्ट व्लॉग में। अपना ख्याल रखिएगा। अल्लाह हाफिज़।